नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल मास्टर तोयज में क्रिपया चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियों को लाइक करें क्रिपया वीडियों लाश्ट तक देखें अगर वीडियों अच्छा लगे तो चनल को सब्सक्राइब कीजिए आईए देखते हैं सीटेट में पूछे गए कोश्चन इसमें सबसे पहला कोश्चन था हारवर्ड गाइडनर का अंताव वयक्तिक बुद्धी इंटरापर्सनल इंटेलिजेंस के बारे में पूछा गया था यह होता क्या है अंताव वयक्तिक बुद्धी सोयम को समझने वा सोयम की विचारों समवेग में भावनाओं आदी को जानने वा समझने की योग्यता होती है इसके अंतरगर दार्शनिक और लेखा काते है और अंतरव वयक्तिक के बारे में पूछा गया था इंटरपर्सनल या दूसरों की भावनाओं तो था परिप्रेच्च को समझने की योग्यता होती है जिसके अंतरगर सामाजिक कारिकरता होते है प्रबंदक आते हैं परामर्सदाता और सिच्छक आते हैं अगला क्वेश्चन पुछा गया था कीट भच्छी पौधा नेपेंथिस नेपेंथिस या घटपरड़ी कहां पायाता है मेघालम पायाता है एक क्वेश्चन सड़ेगलेव मृत पदार्थों से पुछा गया था एक क्वेश्चन मस्रूम और अमर्वेल से पुछा गया था तथा संस्कृत में दिपावली से एक पैसेज दिया गया था इसमें अगला क्वेश्चन था इसकीमा से पुछा गया था जीन पियाजे के इसकीमा होता क्या है ऐसी मानसिक सरचना जो चिंतन के निर्मार का भाग है जो व्यक्ति विशेस के मस्तिस्क में सूचनाओं को संगठित तथा ब्याख्या करने हतु विद्धिमान होती है एक कोशचन रात्री में काला और सफेद देखने ले जानवरों के बारे पुछा क्या था जिसमें उल्लु, चमगादवर और रगिस्तानी चुहा है एक कोशचन खरीब की फसल के बारे में पुछा क्या था जिसका सही एंसर धान है अगला question है close-inded close-inded की बारे में पुछा गया था इसमें बीकल्प दिये होते हैं वोग बीकल्पों में से क्यों एक बिकल्प चुनना होता है जो कि limit होता है उसका एक question पुछा गया था जेंडर और लिंग के बारे में जेंडर एक समाजीक सनरशना है जो कि समाज निर्मित है और यह परिवर्तन सील होता है जबकि सेक्स लिंग एक जैविक संदशना है जेंडर समाजिक रशना है और लिंग या सेक्स यह जैविक संदशना है जो प्रक्ति प्रदत्य है और परिवर्तन सील होता है अगला question था जानवरों के सोने का सही समय क्या है उसमें पूछा गया था गाय चार घंटे सोती है अजगर अठारा घंटे बिल्ली बारा घंटे सोती है और जिराब दो घंटे सोता है एक question था गलोब पर भारत के विप्रीत कौन सा देश इस्तित है इसका सही एंसर है अर्जेंटीना मैत में जियो बोर्ड टूडी से से शेप से एक question पूछा गया था एक question वंसा नुगत कारकों से निर्धारित होता है इसका सही एंसर था आँखों का रंग एक question बाल्यावास था कि शुरुवाती दौर में भावनात्मक विकास के लिए एक काल होता है राउबल यानि परसानी इसका सही एंसर था एक question लेवाई गोट्सकी से पुछा गया था लेवाई गोट्सकी के अनुसार भासा है सामाजिक सांस्कृतिक उपकरण यानि cultural tool है एक question गोल कुंडा के किला से पुछा गया था कि किस राजवांस ने इसे बनवाया है तिसे काकती राजवांस ने बनवाया है एक question था एक बच्चा जो कि उत्तर भारत में तमिल नाडू जाकर उत्तर भारत से तमिल नाडू जाकर CBST स्कूल में एडिमिशन लेता है और बहुत जल्द ही तमिल भासा को सीख लेता है तो बच्चा अपने परिवेश से भासा अरज़ित करता है इसका सही अंसर है ये बच्चा अपने परिवेश से भासा अरज़ित करता है एक question बाग के बारे में पूछा गया था इसमें पूछा गया था कौन सा सही नहीं है इसमें अपसन था बाग की मुझे रात में बाग को दिशा निर्देस में सायता करती है अगला था बाग अपने पेसाब के दौर अपने चितर की पहचान करता है अगला दिया था अपसन में बाग की दाहर पांच किमी तक सुनी जा सकती है यह पांच किमी नहीं होगा, यह तीन किमी होगा, बाग सीन किमी सुनिवेश में जाना website की निश्चित एड़ बहुत ज्यादा मत्रा में होती है, यह गया निश्चीत एड़िया को उसमादूःप क्यों होगते हैं۔ उसका नाम दिया गया है। एक क्वेश्चन खरीब की फसल से पुछा गया था कि खरीब की फसल जो की वर्षा के दोरान की जाती है इन में से कौन सा समू सही होगा इसका सही अंसर धान, बाजरा और मक्का एक क्वेश्चन जिवाडू, विशाडू, शैवाल और कवक से सम्मदित पूछे गये थे एक क्वेश्चन था कि इन में से कौन संग्यान को सांस्कृतिक पच्छ से जोड़ता है, वाइगोट्सकी है, वाइगोट्सकी का सामाजिक सांस्कृतिक सिध्धान्त है, तो इसका सही अंसर है वाइगोट्सकी अगला कोश्चन था एक बच्चा घर में अपनी मां को तूलसी की पूजा करते हुए देखता है और पूछता है क्या ऐसा क्या होता है एक सिच्चक के रूप में आप क्या करेंगे एक क्यों दिया गया था इसका आपसर नहीं मिला मतलब इसा क्यों उसमें पूछा गया था। किस इच्छा के रूप में आप क्या एंसर देंगे एक क्वेश्चन था भासा का प्रयोग किस तरीके से किया जाता है तो इसमें आप संथा महुत पुड़ इसका सई एंसर है जो थी एक क्वेश्चन मस्तका दो मुकी यानि से फैलो काडल से पुछा गया था जिसका अर्थ मतलब है विकास लंबोत रूप में सीर्ज से पैर क्योर होता है अगला क्वेश्चन था एक लड़का देखता है कि उसके पिता डिबबा बंद बोतल से पानी पीने का पानी लेते हैं उसने अपने पिता से पुछा कि हमारे आस पास नदी होने के बजाए हम डिबबा बंद बोतल से पानी क्यों पीते हैं तो पिता answer देते हैं कि दो गिलास में पानी लो एक ग्लास में नधी का पानी भर लो और दूसरे ग्लास में यहाँ ग्लास होगा दूसरे ग्लास में डिब्बा बंद बोतल का पानी और एक सब्ता तक निरिछड करो और बताओ इसका ऽही answer था यह अगला question था समिधान में कितनी भासाओं को रखा गया है समिधान में 22 भासाओं को रखा गया है ये 17 जन्वरी को भी ये question पूछा गया था और मूल समिधान में 14 भासाओं थी और ये आठवी अनुसूची में वर्डित हैं समिधान के और अनुच्छे 343 फर्ष्ट में अगला कुश्चन था की सवस्था में बच्चे आपरेशनल लाजिक विक्सित हो जाती है की सवस्था में लेकिन अपरिवर्तनी होती है तो ये पूरु संक्रियात्म का वस्था होगी दो से साथ वर्ष अगर यहां अपरिवर्तनी नहीं होता तो ये मूर्थ संक्रियात्म का वस्था होती है अगला कुश्चन था इवियस के चैप्टर के अनुसार इन में से कौन वेटलिफ्टर है वेटलिफ्टर करणम मलेस्वरी है इसमें सही अनसर है अगला कुश्चन था इन में से किस आपदा के समय लोगों को जानवरों के माध्यम से पहले ही पता चल गया था तो 2004 में जो सुनामी आये थी हिंद महसागर में उसी समय पता चला था भुकम्प में ऐसा नहीं होता है भुकम्प में पहले नहीं पता चल सकता है सुनामी के समय जानवरों को पहले पता चल जाता है अगला कुश्चन था प्रभावसाली और अर्थपुड अधिगम में मदद करता है अधिगम करता केंदृत सिछा सास्त्र इसका सही अनसर है मैद का एक कॉश्चन था पचास लीटर को असी एमेल के कितने डिब्ब को भरेगा पचास लीटर है तो पचास लीटर को एमेल में भरेंगे तो एक लीटर बराबर एक लीटर बराबर हो जाएगा एक हजार मीली तो 50 लीटर बराबर कितना हो जाएगा 50,000 मिली हो जाएगा और 80 मिली लीटर है तो 80 से भाग देंगे इसमें तो हो जाएगा 8,6,8,42 दो बचेगा 8,21,14,4 बचेगा 8,45 इसका सही अंसर 625 होगा यहनी कितने डिबोग भरेगा 625 डिबोग हो अगला question दिया है मायत में है यह आरोही क्रव में वेवस्तीत करना है तो आरोही क्रव में वेवस्तीत करना तो यहाँ 22,2,22,28 22,1 32,18 और 33,45 यहाँ देखिए इसमें 22,2 है तो इसके अगे 0 लगा देंगे जो जो संक्याए lands में 1 है उसके आगे 0 लगा देते हैं तब देखिए 22.2 सबसे पहले आएगा और वही मतलब बढ़ते करम हो तो सबसे पहले छोटा लेंगे 22.10 होगा फिर 22.2 हो जाएगा फिर हो जाएगा 22.28 फिर आगे हो जाएगा 23.18 और फिर आगे हो जाएगा 23.45 यह हो जाएगा 2.6 हो जाएगा अरो उक्रुच्य क्रम में अगला कॉश्चन है छ अंकों कि सबसे बड़ी सख्या को 5 नंकों की सबसे चोटी संख्या से घटा आई जाता है तो परिडाम क्या होगा तो 6 नो बार, नो मतलब 6 बार लिख देंगे यह हो जाएगा अब करा है पांच छंकोगी सबसे चोटी संख्या हो जाएगा दस हजाएगा नाइन यह भी नाइन यह भी नाइन नाइन में मेंसे हमान गठाएगे एड हो जाएगा फिर यहां गड़ित में प्लेस बैल्यू यानि जाती मांद या आंकित मांद से कोश्चन पुछा गया दिशा समंधी कोश्चन पुछे गया वर्ग और आयत से समंधी कोश्चन पुछा गया है ट्रेन से समंधी कोश्चन पुछा गया है पंचभुच से समंधी कोश्चन पुछा गया है जिस ग्राफिया यानि लेखन समंधी विकार से समंधी कोश्चन ये लर्निंग डिसेबिल्टी से कोश्चन हर सिप्ट में पुछ जा रहे हैं और जीन पी आजे कोहल वर्ग वाई गोट्सकी से हर सिप्ट में कुश्चन आ रहे हैं इसको अच्छे से पढ़ें एक कुश्चन है एक बच्चे के पिता जो की मेहमानों के लिए चाकलेट लाए हैं वह बच्चा उसे इसलिए नहीं खाता क्योंकि वह पकड़ा जाएगा तो यह कोहल वर्ग की कौन सी अवस्था है तो यह दंड यह आग्या पालन की अवस्था होगी जो की पूर अनैतिक इस लौकी किस्था की पिर लो की किस्थर के अंतर जाता ता यह तिसरी वस्था जिसमें अच्छा लड़का अच्छी लड़की वाली भूर आता है इसमें पूरह लौकी किस्थर है प एबच्च लौकी किस्तर Debat इसमें छटवा अवस्ता है शारोभामीक, नैतिक, सिद्धान्त, अभिविन्यास एक क्युश्चन दिया गया था प्रैवेट स्पीच की बारे में कौन बात करता है तो हुजaltet ये लिववाई उचकी है वाई उचकी साहं प्रैवेट सिपीच की बारे में बात करता है एक क्वेश्चन था लड़का मिठाई चोरी से खाता है फिर डर से आधी मिठाई रग देता है ये कौल वर की कौन सी अवस्था को दिखाता है या पहली अवस्था है जिसमें दंड और आग्या पारन अभी विन्यास की अवस्था है जो पूरो लोखी किस्तर या प्राक नैत जो नाथिक पूरोअस्था के बारे मिठाता है एक क्यों लिख ट्वा अपिब्क कुछा गया था यस्टीफन क्रिसन से से सकेंट्रलेक्ट्रेंग लेग्वेज एक कुसान के बारे पूछा गया था एक क्वेश्टन प्राइमरी लेवल पर बच्चों को भासा सिखाना चाहिए। मात्री भासा सिखाने चाहिए। है क्वेश्टन और शिप्ट में कुषे जा रहे हैं। इसको अच्छे से पढ़ लिजे। एक question इंगलिस में कोई नाम दिया था उसमें पुछा था इसमें कितने new code हैं मतलब कोई नाम दिया था इस spelling दिया हुआ था तो उसमें पुछा था उस अच्छर में कितने new code हैं आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक सेयर करना ना भूलें जैहिंद